दोस्तों हिंदू मानेताओं के अनुसार आपको तो पताई होगा कि भगवान श्री राम को हमारे इधर कितना मान और सम्मान दिया जाता है कई सारी पौरानिक ग्रंतों में भी भगवान श्री राम का वर्णन किया जा चुका है जहां भगवान श्री राम की बात हो रही है और राम सेतु का वर्णन ना आए ऐसा हो ही नहीं सकता ऐसा माना जाता है कि राम सेतु स्वयम भगवान श्री राम ने अपने हाथों से बनाया था ये कई सारे पत्थरों को मिला कर बनाये गया था और हैरानी की बाद तो ये है कि बाकी सारे पत्थरों की तरह ये पत्थर पानी में नहीं डूपता और पानी के उपर ही तैरता रहता है है ना सुनने में ये बड़ा कमाल का दोस्तों ऐसा भी कहा जाता है कि राम सेतु करीब 7000 साल पुराना है और इतना पुराना होने के बाद भी ये काफी अच्छी हालत में मौजूद है और शायद आप अभी भी इस पर चल सकते हैं लोगों का ये भी मानना है कि पौरानिक रामायड में जिस रावन की लंका का वर्णन हो रखा है वो आज की समय में श्रिलंका है जिहां कुछ वैज्ञानिकों के हिसाब से ये पूरा राम सेतु साल 1480 तक पानी के उपर ही हुआ करता था पर बीश में आए एक भयंकर तूफान की वज़े से ये पानी के अंदर चला गया जिसके बाद लोगों ने इसका इस्तेमाल करना कम कर दिया तो चरी दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे इसी 7000 साल पुराने अद्भुच चमतकार के बारे में जिसे देखकर आपके मन में कई तरह के सवाल आते होंगे जैसे की क्या ये सचमुष में भगवान श्री राम के द्वारा बनाये गया था राम सेतु के निर्माण में कौन से पत्थर यूज हुए थे क्या आज राम सेतु का कोई वज्ञानिक प्रमाण है ऐसे कुछ सवालों से हम परदा उठाएंगे इस वीडियो में राम सेतु क्या है दोस्तों राम सेतु को एडम्स ब्रिज के नाम से जाना जाता है ये पूरा ब्रिज एक अलग प्रकार के पत्थरों से बना है जो कि तमिल नाडु के पंबन आइलेंड को श्रिलंका के मननार आइलेंड के साथ जोड़ता है ये करीब 50 किलो मेटर लंबा है और देखने में बहुत ही जादा सुन्दर है ऐसा माना जाता है कि ब्रिज भगवान राम द्वारा बनवाए गया था ताकि वो अपनी वानर सेना की मदद से लंका में पहुँच सकें और अपनी सीता को घर वापस ला सकें ये ब्रिज पत्थरों से बनाये गया था और कहा जाता है कि पत्थरों पर भगवान राम का नाम लिखकर पानी में फेका गया तो पत्थर पानी में तैरने लगे क्या राम से तु सच में श्री राम के द्वारा बनाये गया था दोस्तों इस ब्रिज को लेकर सब लोगों का अपना अपना मानना है पर कुछ लोग मानते हैं कि ये भगवान श्रीराम द्वारा ही बनाये गया था वही कुछ लोग मानते हैं कि इसे इंसानों द्वारा बनाये गया था साल 2007 में The Archaeological Survey of India और Supreme Court of India ने ये बोला था कि ऐसा किसी भी तरह का कोई प्रूफ मौजूद नहीं है जो दर्शाता है कि ये ब्रिज भगवान श्रीराम द्वारा ही बनाये गया था हाल ही में 2021 में Union Minister of State for Tourism and Culture ने एक Research को परमीशन दी जिसमें राम सेतु के बारे में और ज़्यादा जानने को मिलेगा इसे के साथ ही मार्च 2021 में एक Expedition भी निकाला गया जिसमें उनका मुख्यकाम राम सेतु में यूज किये गए लाइम स्टोन पत्थरों की स्टड़ी करने का था इसके पीछे का मकसद ये जानना था कि ये पूरा ब्रिज इंसानों द्वारा बनाये गया है या फिर नहीं ताकि जो सालों से चली आ रही डिवेट है उस पर फुल स्टॉप लग सके तो अभी भी ये कहना मुश्किल है कि ये प्रिज इंसानों द्वारा बनाये गया है या फिर भगवान श्री राम नहीं बनवाया है इसके जवाब को ढूलने में शायद कुछ और सालों का समय लग सकता है चली दोस्तों अब बात करते हैं कि ये पत्थर कौन से थे जो की पानी में तैर पा रहे थे क्या ये सच है या फिर जूट आइए जानते हैं दोस्तों आपके मन में तैरने वाले पत्थरों का सवाल तो जरूर आया होगा सारे पत्थर तो पानी में डूब जाते हैं तो ये कौन से पत्थर है जो राम सेतू में यूज हुए हैं जिनका उपयोग राम सेतू बनाने में किया गया और जो कभी डूबे नहीं तो दोस्तो आपको बता दे कि इस दुनिया में कई तरह के अलग-अलग प्रकार के पत्थर पाए जाते हैं इनमें से एक पत्थर है जिसको प्योमिक स्टोन कहा जाता है जो कि पानी में भी तैर सकते हैं राम सेतू में इसी पत्थर का इस्तिमाल किया गया था प्योमिक स्टो से निकले हुए लावा से बना होता है जिसका टेंपरेचर शुरुवात में करीब 1600 डिग्री सेलसियस से भी जादा होता है और समय के साथ फिर से ठंडा हो जाता है ऐसा ही है कि ये पत्थर पानी में जिंदगी भर तैरता होगा आपको बता दे कि प्यूमिक पत्थर रही है जिसमें अक्षे गुमार आर्कियो लॉजिस्ट की भूमिका में नजर आएंगे इस फिल्म का अभी फिलाल पोस्टर रिलीज हुआ है और जल्दी मूवी का ट्रेलर भी निकट भविश में हमें देखने को मिल जाएगा तो अगर आप में से कोई जानना चाता है रा भी रिसर्च जारी है और हां ये हैरानी की बात नहीं होगी अगर हमको आने वाले कई सालों तक इसका जवाब ना बेल पाए विज्ञान और धर्म के बीच में हमेशा से ही जंग चलती आ रही है और आगे भी चलती ही रहेगी अब देखना ये होगा कि सरकार द्वारा जित क्लिक करना है सिंपल ताकि आपको ऐसी ही मज़ेदार वीडियो के लेटेस्ट अबडेट्स मिलते रहें तो फिर मिलते हैं आपसे अगली मज़ेदार वीडियो में तब तक के लिए गुट बाई